नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका unique online guru चैनल में। मित्रों, हम बात करने वाले हैं आज CC और BCC के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? CC और BCC के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। तो इस वीडियो को आप लोग आखिर तक देखते रहिएगा, बहुत मजा आने वाला है, क्योंकि CC और BCC की बात तो सब लोग नहीं जानते हैं कि क्या फायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं दोस्तों। तो मैं बात करने वाला हूं CC और BCC के बारे में। इस वीडियो को आखिर तक आप दोस्तों देखते रहिएगा। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। तो मित्रों चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। अब हम लोग बात करने वाले हैं किसकी, CC और BCC की। तो CC वो होता है जिसका मतलब होता है कार्बन कॉपी। मींस क्या हुआ, इसके पहले यूज होता है टू। अब टू मतलब क्या होता है कि हम किसको सेंड कर रहे हैं मेल, हमें पता होता है, लेकिन एक से अधिक को जब हम सेंड करना होता है तो हम CC का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? CC का प्रयोग करते हैं जब हमें किसी एक से अधिक का मेल सेंड करना होता है। CC में हमें यह पता रहता है कि हम मेल किसको सेंड कर रहे हैं, हमें यह पता होता है कि किनको, आ, मतलब कितने लोगों को मेल क्या सेंड कर रहे हैं। बात समझ में आई? कितने लोगों को, कितने को और क्या, हमें यह पता रहता है कि हम कितने लोगों को और क्या सेंड कर रहे हैं, लेकिन इन्हें यह नहीं पता रहता है कि किन किन को सेंड कर रहे हैं। मतलब सारी इंफॉर्मेशन जो है CC के पास होती है। क्या होती है? सारी इंफॉर्मेशन CC के पास होती है। इसी में लेकिन अगर हम BCC की बात कर लें तो अगर हमें किसी को यह कब भेजना है कि इसके पहले किन किन को मेल भेजा गया है ये किसी को ना पता चले अगर, तो हम लोग BCC का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? ब्लाइंड कार्बन कॉपी का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? ब्लाइंड कार्बन कॉपी। यानी मतलब क्या, मान लीजिए फॉर एग्जांपल की बात करें, हमें चार लोगों को मेल सेंड करना है, राहुल, ratnakar, अनूप, किसी को भी, म-, म-, चार नाम हमने ले लिया फॉर एग्जांपल। इन चारों लोगों को जैसे ही हमें सेंड करना है मेल, मान लीजिए ये पता चले कि ratnakar को मेल अगर हम भेज रहे हैं, किसी ratnakar नाम के बंदे को हम मेल सेंड कर रहे हैं, उसको ये ना पता चले कि इसके पहले किस किस को मेल भेजा गया है, तो क्या करना पड़ेगा पता है आपको? क्या करना पड़ेगा? सबको टू और CCC में डाल देंगे हम, लेकिन ratnakar को उठा के किस में डालेंगे?
BCC में डालेंगे दोस्तों, तो ratnakar को यह नहीं पता चलेगा कि मेल इसके पहले किस किस को सेंड किया गया दोस्तों। तो ये होता है इसका बहुत बड़ा डिफरेंस। आप लोगों को अगर आप मेल यूज करना जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो इसी वेबसाइट में प्लेलिस्ट के अंदर काफी सारी वीडियोस हमारे मेल की पड़ी हुई है जिसको आप वॉच कर सकते हैं और देख सकते हैं। बाकी अगर आपको लगता है कोई सुझाव देने की जरूरत है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके हमें सुझाव दीजिए। अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आ रही हो तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।